नमस्ते, भाई जी, मुझे खुशी है कि आप आ पाए। मैं इन नई कृषि मशीनों के बारे में बहुत कुछ सुन रहा हूँ। सोचा कि आप मुझे कुछ जानकारी दे सकते हैं।
नमस्ते भाई साहब, जरूर, मुझे खुशी होगी। आधुनिक कृषि उपकरण वास्तव में खेती के तरीकों को बदल रहे हैं। आइए happy seeder से शुरुआत करते हैं।
हाँ भाई जी, मैंने सुना है कि यह पराली प्रबंधन में मदद करता है।
बिल्कुल भाई साहब, happy seeder आपको पिछली फसल के अवशेषों को हटाए बिना सीधे मिट्टी में बीज बोने की अनुमति देता है। इससे पराली को नियंत्रित करने, जलाने से रोकने और मिट्टी की सेहत को बनाए रखने में मदद मिलती है। यंत्र happy seeder के माध्यम से धान की कटाई के बाद गेहूं तथा अन्य फसलों की नरवाई बिना जलाए सीधी बुआई की जा सकती है। फसल में पानी कम लगता है, खरपतवार भी कम होते हैं और उत्पादन अधिक होता है। इससे समय और लागत दोनों की बचत होती है।
ये बहुत बढ़िया है भाई जी, seed cum fertiliser drill के बारे में क्या?
Seed cum fertiliser drill एक शानदार उपकरण है। ये बीज बोता है और उर्वरक को एक साथ डालता है, जिससे एक समान वितरण सुनिश्चित होता है। इससे न केवल समय की बचत होती है, बल्कि फसल की उपज और पोषक तत्वों के उपयोग की दक्षता भी बढ़ती है। इससे बीज को मिट्टी में निर्धारित गहराई पर बोया जाता है, जिससे अंकुरण अधिक होता है। उर्वरक की उचित अनुपात में पौधों की जड़ों तक पहुंचाया जा सकता है। कम समय में बुवाई कर अधिक उत्पादन प्राप्त किया जा सकता है।
ये कुशल लगता है, और मैंने स्ट्रॉ बेलर को काम करते हुए देखा है। इससे हमें क्या लाभ होता है?
भाई साहब, एक ऐसा कृषि यंत्र है जो पराली को खेतों से इकट्ठा करके छोटे गड्ढे बना देता है। एक घंटे में एक एकड़ खेत से पराली को हटाया जा सकता है। नरवाई के स्थानांतरण, संग्रहण आदि किया जा सकता है।
बढ़िया, और rotary mulcher के बारे में क्या?
rotary mulcher का उपयोग फसल अवशेषों को काटने और मिट्टी में वापस मिलाने के लिए किया जाता है। भाई साहब, ये जैविक पदार्थ जोड़कर मिट्टी की उर्वरता और संरचना में सुधार करता है, जो टिकाऊ खेती के लिए महत्वपूर्ण है। इसका इस्तेमाल गन्ने की फसल के अवशेषों, गेहूं और धान के पुआल, ढेंचा, मक्का के डंठल से मल्चिंग के लिए किया जाता है।
मैं हार्वेस्टर में निवेश करने के बारे में सोच रहा था। क्या यह इसके लायक है?
बिल्कुल भाई साहब, हार्वेस्टर कटाई की प्रक्रिया को सुव्यवस्थित करते हैं, श्रम लागत और समय को कम करते हैं। वे कई फसलों को संभाल सकते हैं, जिससे वे बहुमुखी और अत्यधिक कुशल बन जाते हैं।
यह आश्वस्त करने वाला है। और straw management system इसमें कैसे फिट बैठता है?
Straw management system harvester के साथ एकीकृत होकर पूरे खेत में समान रूप से पुआल को काटता और फैलाता है। ये मिट्टी के बेहतर कवरेज और अपघटन में मदद करता है, जिससे मिट्टी की गुणवत्ता बढ़ती है।
दिलचस्प है, मैंने ज़ीरो टिल सीड ड्रिल के बारे में भी सुना है। ये कैसे काम करता है?
Zero till seed drill आपको जमीन की जुताई किए बिना बीज बोने की अनुमति देता है एवं धान की कटाई के तत्काल बाद उपलब्ध नमी का उपयोग करते हुए गेहूं की बुवाई की जाती है। भाई साहब, ये मिट्टी की नमी को संरक्षित करता है, कटाव को कम करता है और ईंधन और श्रम की बचत करता है। ये सूखे की आशंका वाले क्षेत्रों में विशेष रूप से लाभदायक है।
बढ़िया। और automatic rice transplanter?
Automatic rice transplanter चावल के पौधों की रोपाई की प्रक्रिया को मशीनीकृत करता है। यह एक समान रोपण सुनिश्चित करता है, श्रम की आवश्यकता को कम करता है और फसल की स्थापना और उपज में सुधार करता है।
ये रोपण के मौसम के दौरान वास्तव में मदद कर सकता है। rotavator के बारे में क्या?
rotavator मिट्टी को मथता है और हवा देता है, जिससे जल निकासी में सुधार होता है और जमीन पर काम करना आसान हो जाता है। ये दबे हुए मलबे को भी उजागर कर सकता है, मिट्टी के संघनन को कम कर सकता है और पौधों और घास की जड़ों तक पानी और पोषक तत्वों को बेहतर तरीके से पहुंचा सकता है। यह आपकी हरियाली को पनपने के लिए एक अधिक उपयुक्त घर देता है।
मैं समझ गया भाई जी। और grader हमें कैसे लाभ पहुंचाता है?
grader का उपयोग आकार, वजन या गुणवत्ता के आधार पर उपज को छांटने और ग्रेड करने के लिए किया जाता है। इससे बेहतर बाजार मूल्य प्राप्त करने और उपज में एकरूपता सुनिश्चित करने, विपणन क्षमता बढ़ाने में मदद मिलती है।
इससे निश्चित रूप से मुनाफा बढ़ सकता है। और power tiller?
Power tiller छोटे और मध्यम आकार के खेतों के लिए एक बहुमुखी उपकरण है। ये जुताई, निराई और से कई काम कर सकता है। ये किफायती है और दक्षता बढ़ाता है। छोटे, हल्का, शक्तिशाली, प्रभावशाली एवं कृषि यंत्र जो छोटे खेतों, धंसने वाली जमीन और पौधों फसलों के बीच कम जगह में भी बेहतर कार्य परिणाम देता है। हल्का होने के कारण जमीन दबाता नहीं है और यंत्र की संपूर्ण चौड़ाई में एक समान कार्य परिणाम प्राप्त होते हैं। M B plough, rotavator, cultivator, harrow संलग्न कर उत्तम जुताई कर सकते हैं। Seed cum fertiliser drill लगाकर बीज खाद खेत में बोनी कर सकते हैं।
ये उपकरण अद्भुत लगते हैं, भाई जी। इनमें निवेश करना आधुनिक खेती के लिए एक स्मार्ट कदम लगता है।
बिल्कुल, वे न केवल समय और श्रम बचाते हैं, बल्कि उत्पादकता, स्थिरता और लाभप्रदता में भी सुधार करते हैं। आधुनिक कृषि उपकरण वास्तव में किसानों के लिए गेम चेंजर साबित हो रहे हैं।
मैं निश्चित रूप से इनमें से कुछ मशीनों को अपनी खेती की प्रथाओं में शामिल करने पर विचार करूँगा।
और हाँ भाई जी, कृषि में अधिक जानकारी के लिए krishi gyan चैनल जरूर देखते रहें। धन्यवाद।